जब किसान या जवान मरता है तो समझना पूरा हिंदुस्तान मरता है। ये छोटी बात नहीं। आज वो अन्नदाता जो इस देश का पेट पालता है, खुद भूखा रह सकता है। आपने देखा होगा कि गांव के अंदर एक ऐसी व्यवस्था है, कोई गरीब है और किसान के घर जाता है, लस्सी लेने के लिए गया तो लस्सी दी, दूध लेने के लिए गया तो दूध दिया, और कोई ज़रूरती सामान की ज़रूरत पड़ी तो उसने उस अपने पड़ोसी को सहारा दिया। और आज वो खुद का सहारा मांगने के लिए दिल्ली की सड़कों पर बैठने के लिए मजबूर है। मैं 1965 की लड़ाई का समय का एक वाकया याद करना चाहती हूँ। जब पाकिस्तान के साथ युद्ध चल रहा था तब अमेरिका ने भी आंखें दिखाई थी कि भारत देश का गेहूं हम देना बंद कर देंगे। और उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री सम्मानीय लाल बहादुर शास्त्री जी काफ़ी व्यथित थे, चिंतित थे, देश की आन बान और शान का सवाल था। और उससे जब एक सभा को संबोधित करने के लिए जा रहे थे तो उससे एक दिन पहले वो अपनी धर्मपत्नी ललिता शास्त्री जी से कहते हैं, मैं कल देश को संबोधित करने जा रहा हूं, मैं देश से एक बात बांटना चाहता हूं, उससे पहले मैं आपसे आग्रह करना चाहता हूं कि एक समय का भोजन घर में ना बने, ताकि मैं देख सकूं कि मेरे बच्चे एक समय के भोजन के बिना रह सकते हैं कि नहीं रह सकते। पहले उन्होंने ये अपने घर पे आजमाया और तब देश की जनता से आग्रह किया कि हमें अपने देश की जनता का पेट पालना है तो एक समय का हमें उपवास रखना होगा, और देश ने उनकी बातों का मान किया। ठीक इसी तरीके से मैं कहना चाहती हूं कि उतना संवेदनशील हमें आज फिर बनने की जरूरत है। देखिए, बाबा महेंद्र सिंह टिकैत जी की शब्द बिल्कुल सही प्रतीत होते नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा था, दवार बंद होंगे नादार के लिए, दवार बंद होंगे नादार के लिए, दवार खुलेंगे दिलदार के लिए, व्यापारी के लिए। और इस देश में इस कृषि कानून के जरिए व्यापारियों के लिए द्वार खोल दिए गए हैं। आज किसान का चिं-, किसान जो चिंतित है, मैं इस सदन के माध्यम से प्रदेशवासियों को कहना चाहूंगी कि वो खुद के लिए चिंतित नहीं है, वो उसी व्यवस्था के लिए चिंतित है जिस तरीके से गांव में वो हर उस गरीब व्यक्ति को साथ लेकर चलने का प्रयास करता रहा।
समाप्त करें माननीय सदस्य।
मंडी व्यवस्था खत्म होने पर वो चिंतित है कि मंडियां जब खत्म हो जाएंगी, उचित मूल्य उन्हें नहीं मिलेगा, और जब देश के अंदर अपने मनमाने भाव से अनाज की बिक्री होगी तो वो इसके लिए चिंतित है। किसान का, किसान की चिंता इसलिए है, वो दे, वो देख रहा है कि वो अपनी जमीन के ऊपर बंधुआ मजदूर बन जाएगा।
समाप्त करें माननीय सदस्य, समाप्त करें। समाप्त करें।
महंगाई को लेकर वो चिंतित है, खाद्य सुरक्षा योजना को लेकर चिंतित है और वो अपने अस्तित्व को लेकर चिंतित है। सभापति महोदय, यहाँ पर बहुत सारे साथियों ने सुरक्षा को लेकर भी बातें की, मैं यहाँ पर भी बोलना जरूर चाहूंगी।
समाप्त करें।
सभापति, सिर्फ दो मिनट और मैं चाहूंगी। राज, मैं यहाँ पर बताना चाहूंगी कि मैं सादुलपुर विधानसभा क्षेत्र से आती हूँ, जिसका जिक्र लगभग सब साथियों ने किया। एक संवेदनशील दौर से हम लोग गुजर रहे हैं और सभापति महोदय, आप खुद शेखावाटी से आते हैं और आपको मालूम है कि वहाँ पर क्राइम किस तरीके से शुरू हुआ। तो उसके ऊपर न जाते हुए मैं ये कहना चाहूँगी, एक जनप्रतिनिधि होने के नाते और सदन में बैठे जितने भी हमारे साथी, चाहे प्रदेश के किसी भी क्षेत्र के अंदर इस तरीके की घटनाएं होती हैं, वो असहनीय है, पीड़ादायक है, उसका हम विरोध करते हैं और इसमें खुले दिल के साथ हमें इन चीज़ों को कम करने के प्रयास करने चाहिए। लेकिन साथ-साथ मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि उसी सादुलपुर क्षेत्र के अंदर जो प्रतिभाएं हुई हैं, क्योंकि सदस्य कहते हैं कि आपका क्षेत्र बहुत संवेदनशील है, गंभीर है, बहुत डेंजरस है, तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि सादुलपुर विधानसभा क्षेत्र के अंदर आरबीआई के गवर्नर विजय जालान का जन्म हुआ। सादुलपुर विधानसभा क्षेत्र के अंदर लक्ष्मी निवास मित्तल, जो कि आयरन के किंग माने जाते हैं, उनका जन्म हुआ। आईपीएस हमारे यहाँ से हुए, आरएस यहाँ से हुए और आरपीएस यहाँ से हुए, और देश के लिए तिरंगा लहराने वाले सबसे ज़्यादा एथलीट भी हमारे क्षेत्र से आते हैं। तो मैं ज़रूर कहना चाहूँगी कि उन उन धन्यवाद शकुंतला जी, मैं कहना चाहूँगी कि ऐसी ऐसी जो प्रतिभाएं हैं उनको उनको भी हमें ध्यान में रखना चाहिए।
समाप्त करें प्लीज प्लीज सहयोग करें।
और सभी आपने मुझे बोलने का मौका दिया, इसके लिए मैं आपका आभार व्यक्त करती हूँ। धन्यवाद, जय हिंद।
माननीय सभापति महोदय।